आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel पे। दिन भर की बड़ी खबरें और मुख्य समाचारों को इस वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाएंगे। वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ चलने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मानते हैं कि 2024 के आम चुनाव के बाद नतीजे इंडिया गठबंधन के पक्ष में आ सकते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए बी सपोर्ट इंडिया। पहली खबर आ रही है, बिग Breaking News निकल के आ रही है। जी हां दोस्तों, एक बार फिर से एक कार्यक्रम में सीजीआई बोले हैं बड़ी बात। इससे पहले सीजीआई कह चुके हैं कि वह देश की हर समस्या का हल स्वयं नहीं कर सकते हैं, ना ही अदालतें देश की हर समस्या को सुलझा सकती हैं। जिसके बाद सोशल मीडिया पे सीजीआई का काफ़ी समर्थन भी हुआ था और वहीं एक बार फिर से एक कार्यक्रम के दौरान सीजीआई ने बड़ी बात कह दी है। सीजीआई ने कहा कि आप दो दशक पीछे चल रहे हैं और यहाँ पे अन्याय के सिवा कुछ नहीं हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, मोदी सरकार की नीतियों पे अप्रत्यक्ष तौर पे सीजीआई ने सवाल उठाए हैं और कार्यक्रम के दौरान बोले हैं कि आप दो दशक पीछे हैं और यहाँ अन्याय के सिवा कुछ नहीं है। जी हाँ दोस्तों, न्यायपालिका न्याय देने का काम करती है, लेकिन इसमें कुछ तत्वों द्वारा देरी की जाती है। यहाँ पे बिना नाम लिए सीधे कहें तो दोस्तों, केंद्र सरकार पे बरसे हैं सीजीआई। यहाँ पे देख सकते हैं सीजीआई ने दोस्तों बड़ी बात कही है। इससे पहले भी सीजीआई ने वर्कलोड यानी कि काम के प्रेशर को लेकर बात कही थी और कहा था कि अदालतों में इतने मामले आते हैं जिन पे एक साथ यहाँ पे सुनवाई करना ही संभव नहीं है और सरकार से समुचित कदम उठाने की दिशा में काम करने के लिए भी बात कही थी सीजीआई ने। राजस्थान विधानसभा चुनाव के मतदान में कुछ ही दिन शेष बचे हैं दोस्तों, चुनाव प्रचार जोरों पे है। वहीं दोस्तों इसी बीच मुख्यमंत्री गहलोत ने कर दिया बड़ा दावा, चुनाव से चार दिन पहले होने वाली थी छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बघेल की गिरफ्तारी। लाल डायरी पर भी बोले हैं मुख्यमंत्री गहलोत। सीएम गहलोत ने कहा कि छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव मतदान से ठीक चार दिन पहले छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की गिरफ्तारी होने वाली थी। महादेव ऐप मामले में झूठे आरोप लगाकर बघेल को फंसाने का पूरा षड्यंत्र कर लिया गया था, लेकिन ये लोग एक्सपोज हो गए, इनका पर्दाफाश हो गया। सीएम गहलोत ने जयपुर में congress कार्यालय में अचानक बुलाई गई प्रेस वार्ता में कहा कि महादेव ऐप और लाल डायरी की जांच सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज से करानी चाहिए। ये बड़ी खबर निकल के आई है राजस्थान से दोस्तों। आप लोगों के राय क्या कुछ है जरूर बताइए कि राजस्थान में कौन सी पार्टी विधानसभा चुनाव जीत सकती है, बीजेपी या congress. एक और खबर की तरफ चलते हैं। बिग Breaking News दोस्तों, बीजेपी में मच चुकी है भगदड़। असम में है बीजेपी सरकार, लेकिन नहीं अब यहाँ पे रुक रहे हैं बीजेपी कार्यकर्ता, हो रही है बगावत। बड़ी खबर, 600 से ज्यादा बीजेपी कार्यकर्ताओं ने असम में ज्वाइन की है congress. अब उठने लगे हैं सवाल, क्या नॉर्थ ईस्ट से भी भाजपा का हो जाएगा सफाया? पहले दक्षिण से भाजपा का सफाया देखने को मिला। जी हां दोस्तों, अब नॉर्थ ईस्ट का नंबर है।
600 से ज़्यादा बीजेपी कार्यकर्ताओं ने congress पार्टी में जाना उचित समझा है, उन्होंने बगावत की है। इसमें दोस्तों तीन बार से ज़्यादा के एमएलए भी शामिल हैं जिन्होंने congress पार्टी ज्वाइन की है। माना जा रहा है कि मणिपुर में जो हालात हैं उसको देखते हुए पड़ोसी राज्य मिजोरम में बीजेपी का कोई भी स्टार प्रचारक प्रचार करने नहीं गया, जिसके चलते बीजेपी की स्थिति बेहद ही चिंताजनक है। मिजोरम में भी वहां भी विधानसभा चुनाव हो चुका है, नतीजे 3 दिसंबर को आएंगे। और दूसरी तरफ असम में बीजेपी को झटका लगा है दोस्तों। इनकम टैक्स से जुड़ा है मामला, एक तरफ ईडी पीछे पड़ी है गांधी परिवार के, दूसरी तरफ इनकम टैक्स। जी हां दोस्तों, गांधी परिवार की याचिका पे 28 नवंबर को होने वाली है सुप्रीम सुनवाई। इनकम टैक्स के मामले में गांधी परिवार की याचिका पे सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होने वाली है। न्यायमूर्ति खन्ना और न्यायमूर्ति एस एन बी भट्टी की पीठ इस पूरे मामले पे सुनवाई करेगी। गौरतलब है दोस्तों, बीते 3 अक्टूबर को इस मामले पे सुनवाई हुई थी, जिसे आगे के लिए बढ़ा दिया गया था और यहाँ पे दोस्तों अब इस मामले की सुनवाई होने वाली है। तो दूसरी तरफ ईडी का शिकंजा भी कसता जा रहा है। राहुल_गाँधी, सोनिया गांधी से संबंधित यहाँ पे साढ़े सात सौ करोड़ के रुपए की ज़्यादा की संपत्ति ईडी ने पहले ही अटैच कर ली है, कुर्क की गई है, जिस पर congress पार्टी लगातार हमलावर है। और अब इनकम टैक्स के मामले में सुनवाई होने वाली है सुप्रीम कोर्ट में। पश्चिम बंगाल में रैली के लिए अमित_शाह को मिला निमंत्रण, अब रोक लगवाने के लिए हाई कोर्ट पहुंच गई है पुलिस। कोलकाता पुलिस ने कलकत्ता हाई कोर्ट की उस एकल पीठ के आदेश को चुनौती दी है, जिसमें 29 नवंबर 2023 को कोलकाता में बीजेपी को रैली आयोजित करने की अनुमति दी गई थी। 2024 लोकसभा चुनाव को देखते हुए बंगाल बीजेपी ने गृह मंत्री अमित_शाह को रैली को संबोधित करने के लिए आमंत्रित किया था, जिसके लिए बंगाल के अलग-अलग जिलों से बीजेपी के लोगों को ट्रेनों और बसों में लाने की तैयारी चल रही थी। और अब कानून व्यवस्था का हवाला देते हुए और यातायात बाधित हो जाएगा इसका हवाला देते हुए कलकत्ता पुलिस ने हाई कोर्ट की डबल बेंच का रुख किया है। देख सकते हैं दोस्तों, पश्चिम बंगाल में अमित_शाह की इस रैली पे लगातार संकट के बादल छाए हैं और खबर यही है कि इनकी रैली पे रोक लगा देगा कलकत्ता हाई कोर्ट की डबल पीठ, एकल पीठ के आदेश को स्टे मिल जाएगा। ये बड़ी खबर निकल के आई है कोलकाता से दोस्तों। राजस्थान में प्रियंका गांधी मौजूद हैं, स्टार प्रचारकों की टीम उतार रखी है congress पार्टी ने। जी हां दोस्तों, सिर्फ एक ही दिन बचा है चुनाव प्रचार के लिए और 25 नवंबर को मतदान होना है। इसी बीच प्रियंका गांधी राजस्थान में एक के बाद एक खुलासे कर रही हैं और यहां पे बीजेपी को घेरने का कोई भी मौका छोड़ नहीं रही है। प्रियंका गांधी बोली, अगर मोदी जी फकीर हैं तो इनके कार्यकाल में बीजेपी सबसे अमीर पार्टी कैसे बन गई, जो दिन रात टीवी और अखबारों में मोदी जी के लाखों करोड़ों रुपए के विज्ञापन दिखते हैं, उसके लिए इनके पास पैसा कहां से आता है? इन लोगों को यहाँ पे कौन लोग फंड कर रहे हैं?
यहाँ पर प्रियंका गांधी ने सीधे तौर पर दोस्तों गौतम अडानी और गोदी मीडिया को निशाने पर लिया है, क्योंकि उनकी वजह से ही लगातार दिन रात टीवी अखबारों में मोदी जी की तस्वीरें छपती हैं, उनके विज्ञापन दिखाए जाते हैं और PM Modi एक तरफ कहते हैं कि वह फकीर आदमी है। इस पूरे मामले पर प्रियंका गांधी ने घेरा है। तेलंगाना में गरजे हैं राहुल_गाँधी। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे साधा है निशाना PM Modi पर। राहुल_गाँधी इस समय लगातार सक्रिय हैं, उनकी लोकप्रियता भी बढ़ रही है। इसका अंदाजा इससे लग सकता है कि उनकी रैली में यहाँ पे दोस्तों बहुत ज़्यादा भीड़ आ रही है, जिसे संभालना ही मुश्किल हो जाता है। तो दूसरी तरफ बीजेपी नेताओं की रैलियों में यहाँ पे गिने चुने ही लोग आते हैं, खासकर वह भी बीजेपी के कार्यकर्ता ही होते हैं। राहुल_गाँधी बोले, टीवी कभी आपको देश का दर्द नहीं दिखाता क्योंकि वो आपका नहीं अडानी का है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे राहुल_गाँधी ने गोदी मीडिया पे निशाना साधा है। राहुल_गाँधी ने कहा है कि टीवी पे देश की बातें कभी नहीं दिखाई जाती, देश में आम लोगों से क्या कुछ हो रहा है, मजदूर, गरीब, किसानों से संबंधित कुछ देखने को नहीं मिलता, सिर्फ यहाँ पे गिने चुने ही लोगों के बारे में दिखाया जाता है। खास तौर पर PM Modi का चेहरा 24 घंटे चलता है, राहुल_गाँधी बोले हैं दोस्तों। बड़ी खबर निकल के आई है, इंडिया गठबंधन की सहयोगी पार्टी फिलहाल है समाजवादी पार्टी। इसी बीच सपा सांसद रामगोपाल यादव ने बड़ी बात कह दी है। हालांकि इंडिया गठबंधन में अभी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार को लेकर कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है, ना ही आधिकारिक रूप से सीटों का बंटवारा हुआ है। लेकिन दोस्तों यूपी में सपा सांसद रामगोपाल यादव का बड़ा बयान सामने निकल के आ चुका है। रामगोपाल यादव बोले हैं, अगर समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में 40 सीटें जीत लेती है तो पार्टी अखिलेश यादव को प्रधानमंत्री बनवाने की हैसियत में होगी। ये बड़ी खबर दोस्तों आज के मुख्य समाचार थे जो आप तक इस वीडियो में पहुंचाए हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ भी। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।